नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप MS Word के इंसर्ट टैब में किस तरीके से स्कीन शॉट अप्शन का यूज कर सकते हैं तो बेसिकली आपको यहाँ पर दिखाई देगा हमारे सामने यहाँ पर दो एविलेबल विंडोज नजर आ रही हैं जिसमें से हम किसी भी विंडो का स्कीन शॉट यहाँ पर ले सकते हैं माली जी हमने यहाँ पर एक Google ओपन किया हुआ है जैसे हम Google पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर Google ओपन है और इसके अलावा आप देखेंगे हमने Excel को यहाँ पर ओपन किया हुआ है और अगर हम MS Word में जाकरके इन में से किसी एक स्कीन का स्कीन शॉट लेना चा चाहते हैं तो सेम उसी तरीके से आपको इंसेट टैप पे जाना है स्कीन शॉट पर क्लिक करना है और जैसी हम Excel पर क्लिक करेंगे तो एक्सल का जो स्कीन शॉट था वो आपके सामने यहाँ पर रिप्रजेंट हो जाएगा तो इस तरीके से आप किसी भी Windows का स्कीन शॉट य और यहां से आपकी जो window थी यानि की जो भी represent window आपके सामने दिखाई देगी उसका screenshot आप यहां पर selection करके ले सकते हैं जैसे मालिज हमने इस window को इतना select किया और जैसे हम यहां पर click को छोड़ेंगे तो हमारी वो screenshot यहां MS Word में automatically represent हो जाएगी तो इस तरीके से आप MS Word में screenshot option का use क कर सकते हैं इसके अलावा आप देखेंगे यहां पर आपके सामने काफी सारे options नजर आ रहे हैं picture format के तो इस picture format के बारे में मैंने already एक video बनाई हुई है जिसका link मैं आपको i button पर दे दूँगा आप वहां से इसको देख सकते हैं इन सभी option को मैंने एक-एक करके उस video के अंद कर दो